कई बार ऐसी घटनाएं घट जाती हैं, वो मोबाइल में लगे रहते हैं। अच्छा, ये जितने नौजवान साथी हैं इन्हें पता है कि सोशल मीडिया का उपयोग कैसे करना है, लेकिन ये जो कुछ भूतपूर्व नौजवान साथी हैं ये कई बार भूल जाते हैं कि इन्हें सोशल मीडिया का उपयोग कैसे करना है। तो इनके साथ कई बार ऐसी घटनाएं घट जाती हैं और वो घटनाएं क्या घट जाती हैं आप तक पहुंचाती हूं। तो मैं मैं बता रही थी आपको कि उनके साथ क्या होता है कि चमकता जगमगाता एक भ्रामक जाल निकला था। वो लोग देख लेते हैं Facebook पर, इंस्टा पर बहुत सुंदर सी लड़की का फोटो, फॉलो करके चैटिंग सेटिंग शुरू। अब होता क्या है, सोशल मीडिया का आइडिया तो है नहीं, लेकिन उनके साथ होता क्या है, कई सारे ऐसे लोग होंगे जिन्हें आइडिया नहीं है लेकिन सोशल मीडिया पे हैं, तो उनके साथ क्या हुआ। बाबूजी आपकी मुस्कुराहट बता रही है कि आप भी सोशल मीडिया पे हैं। सुनिएगा कि चमकता जगमगाता एक भ्रामक जाल निकला था, हुए ब्लैकमेल स्क्रीनशॉट से सब माल निकला था। हाँ, वाह वाह कर लीजिए, चौथी पंक्ति पे पता चलेगा कि समझकर सुंदरी जिसको सनम दिन रात की चैटिंग, समझकर सुंदरी जिसको सनम दिन रात की चैटिंग, असलियत सामने आई तो सुंदर लाल निकला था। आप लोगों के साथ भी हुआ है? सुनिएगा, नहीं नौजवान साथियों के साथ नहीं हो सकता है। मैं सुनाती हूँ, आप तक पहुंचाती हूँ, पंक्तियां निवेदित करती हूँ, जो पंक्तियां बीच में छोड़ी वहीं से पहुंचाती हूँ। सुनिएगा कि जहां पर सच दया सम्मान और ईमान रहता है, वहीं जाकर वो अल्लाह और वो भगवान रहता है। अगर तूने निकाला है किसी के पाँव का कांटा। अब चौथी पंक्ति पे हाथ तैयार हो और मुझे हिम्मत दीजिएगा। अगर तूने निकाला है किसी के पाँव का कांटा, अगर तूने निकाला है किसी के पाँव का कांटा, तो ये तय है तेरे दिल में कोई इंसान रहता है।
आभार। चौथी पंक्ति पहुंचने दीजिए कि मेरे अंदाज को अपना अलग अंदाज दे देना, चली आऊंगी मैं सब छोड़ कर आवाज दे देना। तुम्हारे ही लिए ये गीत ये गजलें लिखी मैंने, तुम्हारे ही लिए, तुम्हारे ही लिए ये गीत ये गजलें लिखी मैंने। सुनाती हूँ तुम्हें तुम तालियों का साज दे देना, सुनाती हूँ तुम्हें तुम तालियों का साज दे देना, सुनाती हूँ तुम्हें तुम तालियों का साज दे देना। क्या शानदार सुन रहे हैं। लोगों ने कहा अनामिका आप बहुत अच्छा गा देते हो, लेकिन उसके बाद भी कई बार कटु हो जाते हो, इसके पीछे कारण क्या है? तो एक बात मैं हमेशा कहती हूँ, वो बात मैं आप तक पहुंचाती हूँ और आपका मन मांगती हूँ, और मैं देखना चाहती हूँ कितने लोग हैं जो इस बात का समर्थन करते हैं। सुनिएगा कि बात में कुछ बात हो वो बात होनी चाहिए, बात में कुछ बात हो वो बात होनी चाहिए, जीत होनी चाहिए या मात होनी चाहिए। कि बात में कुछ बात हो वो बात होनी चाहिए, जीत होनी चाहिए या मात होनी चाहिए। और पीठ पीछे कुछ भी कहना तो बहुत आसान है, सामने से कह सको औकात होनी चाहिए, सामने से कह सको औकात होनी चाहिए। चार पंक्तियां और पहुंचाती हूं कि शोर का स्वर सब बन सकते हैं, सरगम होना मुश्किल है। शोर का स्वर सब बन सकते हैं, सरगम होना मुश्किल है। फूल की झुलसी पंखुड़ियों पर शबनम होना मुश्किल है। और गुस्से में यूं उबल रही इस दुनिया को ये समझाओ। अब चौथी पंक्ति जिम्मेदारी की बात कहने जा रही हूं, आपका मन मांगती हूं कि गुस्से में यूं उबल रही इस दुनिया को ये समझाओ, खंजर होना बहुत सरल है, मरहम होना मुश्किल है। खंजर होना बहुत सरल है, मरहम होना मुश्किल है। हम सब जब आपस में दोस्त होते हैं, मेरा मन है मैं चार पंक्तियां आपकी दोस्ती को समर्पित करूं। आपका मन मांगती हूं, जो भी आपका दोस्त हो उसे ये पंक्तियां जरूर समर्पित कीजिए। आपको लगेगा अनामिका ने कह दिया और कहीं आपके मन की ये बात थी। सुनिएगा, अपना कर अपनेपन को अपनापन अक्सर देते हैं, अपनाकर अपनेपन को अपनापन अक्सर देते हैं, खुद को मरहम कर लेते हैं और जख्म सभी भर देते हैं। कि अपना कर अपनेपन को अपनापन अक्सर देते हैं, खुद को मरहम कर लेते हैं और जख्म सभी भर देते हैं। हिम्मत के धागे टूटे तो उसके पास चले जाना, मित्रों, चौथी पंक्ति आपके मन की पहुंचने वाली है और कहीं आप अपने दोस्त को एक नजर अपने जहन में रखिए और मेरी ये पंक्तियां आप तक पहुंचे तो आप उन तक जरूर पहुंचाइए जो आपका मित्र हो और जो सच्चा मित्र हो। कि अपना कर अपनेपन को अपनापन अक्सर देते हैं, खुद को मरहम कर लेते हैं और जख्म सभी भर देते हैं। हिम्मत के धागे टूटे तो उसके पास चले जाना, दोस्त हौसलों के दर्जी हैं, मुफ्त रफू कर देते हैं। कि कभी दरिया के भीतर भी समंदर जाग उठता है, मिले सम्मान हीरे का तो पत्थर जाग उठता है। मेरा ईश्वर तेरा अल्लाह मालिक एक है सबका, तेरा ईश्वर मेरा अल्लाह मालिक एक है सबका। मेहरबानी हो उसकी तो, मेहरबानी हो उसकी तो मुकद्दर जाग उठता है। क्या शानदार सुन रहे हैं। अब तालियों को थोड़ा और देर तक बजाते रहिए ताकि मुझे और अच्छा लगे और मैं अच्छी बात आप तक पहुंचा सकूं। कि मेहरबानी हो उसकी तो मुकद्दर जाग उठता है। मैं आई हूं यहां पर और ये पता चला है, हम सब बहुत अच्छे से जानते हैं कि मुरादाबाद shayari को, कविताओं को, साहित्य को बहुत मन से सुनता है, स्वीकारता है और इस बात से मैं आश्वासित हूं। और मैं ये देखना भी चाहती हूं, आप तक पहुंचना भी चाहती हूं कि यहाँ सबके दिल में कौन रहता है। चार पंक्तियां और कहती हूं, बस यही मन दीजिएगा, मैं आप तक पहुंचती हूं। सुनेगा। आप लोग खड़े हैं, बाबूजी बैठ जाइए आप, हाँ इन्हीं को बिठा दो, बहुत देर से बेचारे देख रहे हैं। मैं तो कह रही हूं कि कोई अच्छा सा पड़ोस देख करके बैठिए आप। और भी जो लोग खड़े हैं वो भी स्थान ले लें, मैं पहुंचती हूं। के जहां पर सच दया सम्मान और ईमान रहता है। पंक्तियां आप तक पहुंचाती हूं। जो लोग खड़े हैं, यदि बैठने की व्यवस्था वहां ना हो तो यहां आकर के बैठ जाएं। कि बैठ जाइए जनाब, आपके लिए भी यहाँ आयोजन मंडली ने कुर्सियां मंगाई हैं, कुर्सियां बिछाई हैं, कुर्सियां मंगाई हैं, इधर उधर जिसे ढूंढे आपकी नजर। अरे सुन तो लो कि इधर उधर जिसे ढूंढे आपकी नजर, इस कार्यक्रम में वो आज नहीं आई है।
क्या शानदार सुन रहे हैं आप भाई साहब, आपको यहां होना चाहिए था, लेकिन ठीक है, आपने पीछे का मोर्चा संभाल रखा है। आसपास के लोग आपके उत्साह से उत्साहित होंगे। बस पंक्तियां पहुंचाती हूं, चौथी पंक्ति पे मन मांगती हूं आप सबका, सुनिएगा कि जहां पर सच दया सम्मान और ईमान रहता है, वहीं जाकर वो अल्लाह और वो भगवान रहता है। आभार। पीछे वालों बहुत शानदार सुन रहे हैं। अच्छा, आप लोग भी शानदार सुन सकते हैं, बस आपको हाथ उठा के वाह वाह करनी है, और जो लोग मोबाइल देख रहे हैं उन पे एक पीछे हाथ मार देना है, मोबाइल बंद करवा। अच्छा, ये घटना घट जाती है। आइए बाबूजी, मैं आपका ही इंतजार कर रही थी, बैठिए, बहुत देर से खड़े थे बाबूजी। हाँ, अब सब ठीक है ना? सुनने के लिए तैयार हैं तो सुने।